इस सेशन में हम रिमेंडर्ट थेयोरम के कंसेट को समझेंगे रिमेंडर्ट थेयोरम को जानने के पहले थोड़ा सा बेसिक डिविजन अलगोरिफम देख लेते हैं सपोस्थ एक नंबर है 12 इसको आप 5 से डिवाइट करते हैं तो आप क्या करते हैं 5 तूजा करेंगे 10 और यह इसको हम बोलते हैं डिवाइजर ठीक है यह होता है हमारा कोशेंट यह निची जो रिमेंडिंग बसता है इस इस रिमेंडर्ट और यह जो हमारा 12 है इस कॉल्ड डिविडेंड ठीक है तो यह हमारा होता है बेसिक डिविजन जो हम प्रिविएस क्लास्वर करते हैं डिविजन ऑलगोरितम जो होता है वो होता है हमारा डिविडेंड जो होता है इस इक्वल टू डिवाइजर इन्टू कोशिंट प्लस डिमेंडर होता है ठीक है जैसे हमने इस क्वेशन को बनाया यहां पे 12 हमारा डिविडेंड था डिवाइजर हमारा यहां पे 5 है प्लस डिमेंडर हमारा टू है तो यह सॉल्व करके डिविडेंड के इक्वल आना चाहिए तो जब हम डिविजर बनाते हैं और उसके साथ क्वेशन में हो कि वेरिफाइजर डिविजर और तो हम यह ऑपरेसं करते हैं यह कंसेप्ट हमको यूपिलिट ने दिया था इसलिए इसको यूपिलिजर और गोरिफम के नाम से भी जाना जाता है ठीक है जो आपको प्लास थ अलगोरिफम कहले धार अगोरिफमान तो हुआ जाता है तुम अपने डिविजर सही किया है-डिऒएंडश एप को इसका से सही है यह हम्मेर्ड फियोर्म पढ़ना něम जैसे कि आ प्लस 15 को आपको डिवाइट करना है एक्स प्लस 5 से ठीक है तो आप क्या करते हैं पहली चीज़ यहां ध्यान दीजेगा बहुत चोटा सा पहली चीज़ कि जब भी आप किसी अलजबरीक एक्सप्रेशन का डिवीजन निकालते हैं तो आपका डिवाइजर अस्टेंडर फॉर्म में होना चाहिए चाहिए उसके बाद इसंडिंग पावर वाले चाहिए और सबसे लास्क में चाहिए और यहां दुछ प्लस 5 में तो प सब्सक्राइब करते हैं तो यहां थोड़ा सा मैं आपको बतायता हूं कि हमेशा फॉर्स ट्रंब से डिवाइड करने की बात सौश्ट है पहले हम देखेंगे कि एक्स में क्या चीज से मुल्टिप्लाई करेंगे कि एक्सस्क्राइब तो आप यहां अमारा कोशिन पर सब्सक्राइब करेंगे तो यह हो गया एक्सस्क्राइब करते हैं यहां भी आप सब्सक्राइब करेंगे आपको बताया होगा प्रिवियस क्लास में कि जब आप अजबरिक एक्सप्रेशन का सब्सक्राइब करते हैं तो साइन चेंज हो जाता है इसका साइन माइनस हो गया इसका साइन माइनस हो गया जब यह साइन चेंज होगा तो इस साइन को यूज नहीं करता है यह साइन चेंज हो चुगा है ठीक है यह प्लस एक्सस्क्राइब यह माइनस एक एक्स विचिस थ्री एक्स और यह उपर से 15 ले रहे हैं अब फिर हम डिविजन करेंगे एक्स प्लस थ्री एक्स प्लस प्लस तो आपका पुश्चर अरेस्ट वे में है इसलिए आपको बोला जाता है कि स्टेंडर्ड पॉर मिलिए तो आप एक्स को एक्स से 3 एक्स को और यह विए फिर यहां पे इख सब्सक्राइब तो यह होता हमारा अलजबरी एक्स पर्सिंट का लिजन यहां रिमेंडल पॉर्ट यहां जिरॉ्ट आया इसको भी जब आप यहां पे इसकुश्चन बाल लाके देखेंगे तो यह बिच्चन को जस्टीफाई करेंगा जैस करके देख था हूं कि कैसे करेंगे में से एक्सेड लेते हैं और यह पूरे ब्रेकट को सब्सक्राइब कर रहें अगर यह पूरा गाट सब्सक्राइब यह स्गतर हैं यह बत्व OnStar सफ्सक्राइब का सब्सक्राइब करात हैं यह यह माना तक है टिक.- K ठीक है अब हम जो पॉलिनोमियल चाप्टर के अंदर जो रिमेंडर क्यूरम पढ़ना है हम उसको डिस्वस करेंगे फ़ले इंको नोट की लिए क्र random को मैं शब्से पहले एक एक्जांपम लेखते हैं एक्ष माइन तर्ध ओद से दिवाइड करना है थ्री ईक्स का पावर कुर मइनस पौर एक्सकर माइनस पॉल्ह प्री एक्स माइनस वणन ओन बी अर है और यह वी अपने अरुम को जो पाष्ट तो इसको डिवाइड करते हैं देखते हैं क्या होता है यहां एकस है और यहां थ्री एकस का पाउर पूर हमेशा देखो इस टर्म से इसके यहां जो भी फरस्ट तर्म है उसको डिवाइड करना अटोमेटिक लिए बाद वाला खुद निकल जागा और सॉल्ब हो जाएगा एक तो आप यहां पर क्या होता है सब्ट्रक्शन होता है और आपको बताया गया है कि सब्ट्रक्शन जब होता है तो साइन चेंज जाता है यह प्लस हो जाएगा जब साइन चेंज हो गया तो पाहले वाले साइन को बोज ये अब इसको यह काना के आया है माइनस 4XQ प्लस 3XQ It is माइनस XQ माइनस जो बचा हुआ है उसको नीचे ले लिए माइनस 1 अब देखिए यहां माइनस XQ है और यहां पर X है X में क्या चीज से मल्टिप्लाई करेंगे कि माइनस XQ होगा अब फिर कोशें का दूसरा पार्ट हमें मिलिया माइनस XQ माइनस XQ माइनस XQ एंड माइनस XQ इंट माइनस 1 इस प्लस X स्क्वाइर अच्छा यहां ध्यां दीजेगा X स्क्वाइर करता दो नहीं है अब देखो क्या होगा साइन चेंज करो यह प्लस हो गया और यह माइनस हो गया यह हमारा कैंसिल आउट हो गया अब देखिए यहां 3X माइनस 3X माइनस 1 है और यहां माइनस XQ एकॉर्डिन टू पावर आप अर्हेंजमेंट कीजेगा फ़रे हाइस पावर अटर माइनस XQ माइनस 3X x and minus 1 अब फिर देखिए minus x square x X में क्यावaron ठीक है फिर याँ सिर्टनी उस्टाइ भेल सब्साइज फिर यहां पिर क्या करेंगे साइन चेंज करेंगे फिर यह प्लस हो गया यह माइनस हो गया यह कैंसर हो गया बचा कियाras minus 3x minus x is minus 4x and minus 1 अब यहां देख्यों x minus 1 है minus 4x minus 1 minus 4x को divided करना है तो minus 4 के साथ multiply करेंगे minus 4 तो यह हो गया हमारा माइनस 4x और माइनस 4 इंटू माइनस 1 is प्लस 4 ठीक है? साइन चेंज कर दो यह प्लस हो गया और यह माइनस हो गया यह यह कैंसल आउट हो गया माइनस 1 माइनस 4 is माइनस 5 यहाँ पे हमारा रिमेंडर बचा इस question में अब देखिए हमने division algorithm के through इस question को बनाया रिमेंडर हमारा माइनस 5 आया पर हमें यहाँ रिमेंडर theorem पढ़ना है जिसमें आपको इसकी जवरत नहीं पढ़ेगी अब मैं इसी question के through आपको रिमेंडर theorem समझाता हूं देखिए रिमेंडर theorem है क्या रिमेंडर theorem यह है कि if fx is a polynomial अगर fx कोई एक polynomial है जिसकी degree कुछ भी हो सकती है कितना भी degree का हो सकता है ठीक है fx is a polynomial यहां मेल एकर देता हूं of any degree एनी डिक्री ठीक है एंड इस दिवाइड़ेड वाई एक्स माइनस a fx कोई polynomial है जैसे मालीजी यह कोई polynomial है और वो x माइनस a से डिवाइड हो रहा है यहां x माइनस 1 है एक ही जगह पर यहां पर वन है एक्स माइनस ए दिन एफ ए इस रिमेंडर एफ फेज होगा वहीं रिमेंडर होगा यहीं होता है अब इस फेल्चन पूम्हां जो पर ना हूआ है समझे यह पर वट नियत्र पालिमियल दिया हूए तो यह फॉलिनोमियल हमारे सामने है इसको ले लेते हैं 3x का power 4 minus 4x cube minus 3x minus 1 and it is divided by x minus 1 और यह क्या से divide हो रहा है x minus 1 से divide हो रहा है तो ध्यान दीजे यहाँ x minus a है यहाँ x minus 1 है clear है कि a is equal to 1 आपको use करना है अगर आप a is equal to 1 नहीं use करते हैं तो हम क्या करते हैं इसको is equal to 0 कर लो तो x is equal to 1 आ जाएगा ठीटे? समझे? तो x minus a से divide हो रहा है यहाँ x minus 1 से divide हो रहा है मतलब according to theorem a की value हमारी 1 भी पर हम चुकि हमारा terms of x में है यह polynomial x के form में है और यह भी x के ही form में है हम x की value यहाँ पे 1 लेए अब हमारा theorem क्या करता है कि f a मतलब जो a की value है वहीं remainder होगा मतलब इस particular question के लिए ए क्या है? 1 है तो हम क्या करेंगे? f1 निकाल देंगे और f1 जो आएगा वहीं हमारा remainder होगा 1 f1 निकाल हो किसले exercises में आप यह बना चुके हो value of polynomial आप निकाल चुके है x की value 1 से replace कीजे minus 4 into 1 का cube minus 3 into 1 minus 1 1 का power 4 is 1 into 3 is 3 1 का power 3 is 1 it is minus 4 3 into 1 is minus 3 minus 1 simplify कीजे minus 4 minus 3 minus 7 minus 7 minus 1 minus 8 और plus 3 it is minus 5 f4 हमारा कितना आएगा minus 5 आएगा theorem क्या कहता है f1 is remainder therefore this minus 5 is remainder देखो यहाँ minus 5 आपका remainder है समझके? लिखिजिएगा therefore by remainder theorem by remainder theorem क्या होगा? यह जो एफ़े आया वही हमारा remainder theorem है और यहीं remainder theorem का explanation होगा? ठीक है? अभी यह चीजे और clear होगी जब आप 2-3 question और बनाएंगे तो यह ज़्यादा tier हो जाएगा बट यह remainder theorem समझ जाए कि remainder theorem क्या है? कि fx कोई polynomial है जो x minus a से divide हो रहा है तो fx होगा वह remainder होगा fx निकालने का सबसे आसान तरीका है कि जो आपका diviser है उसको note लिखिए is equal to zero कीजिए वहाँ से x की value निकालिए और y value यहाँ डाल दीजिए जो भी इसका answer होगा वहीं आपका given question का remainder होगा by remainder theorem division algorithm से यह हुगा बट आपको यहाँ पे class line में division algorithm का question होगा तो इसमें clearly mention होगा कि divide the following by division algorithm या find the remainder by using division और दूसरा यह जो question होगा इसमें दिया हुआ होगा using remainder theorem you have to find remainder तो आप ऐसे निकालेंगे ठीक है note कीजिए एक example देखते है find the remainder when x power 4 plus x q minus 2 x square plus x plus 1 is divided by x minus 1 फ़ले इस question को हम remainder theorem से इसका remainder find out करेंगे solution देखिए सबसे फ़ले आप polynomial को आप f x g x p x कुछ भी निठीजिएगा f x कितना है यहाँ x raise to the power 4 plus x q minus 2 x square plus x plus 1 और इसको क्या से दिवाइड करना है x minus 1 से मैंने आपको बता ही दिया क्या करना है आपको x minus 1 is equal to 0 लिजे its implies that x is equal to 1 ठीक है अब आप क्या करेंगे f1 निकाल देंगे f1 निकाल लिए f1 देखिए कितना होगा 1 raise to the power 4 plus 1 का cube minus 2 into 1 का square plus 1 plus 1 ठीक है इस expression में हमने क्या किया x की value 1 से replace कर लिए आप इसको solve किजे 1 का power 4 1 1 का cube 1 minus 1 का square 1 into minus 2 is minus 2 plus 1 plus 1 तो यह होगे आपका 1 plus 1 is 2 2 minus 2 is 0 और यह होगे 2 लिएगा since f1 is equal to 2 therefore by remainder theorem by remainder theorem remainder जो होगा आपका is equal to 2 होगा यही आपका answer होगा ठीक है तो यह question हमारा बना remainder theorem को use करते है अब division algorithm भी देख लेते हैं हमारा question है x का power 4 plus x cube minus 2x square plus x plus 1 इसको हमें divide करना है x minus 1 से ठीक है यहां दीजेगा है यह division algorithm है आपका question बन चुता है remainder theorem से ऐसा नहीं कि आप दोरों बना दीजेगा ठीक है division चुकिए आपको जानना है इसलिए मैं यह question आपको यहां पर बताएता हूँ देखो यहां पर diviser भी हमारा एरेंज है dividend भी हमारा एरेंज पर में है x है यहां x का पावर 4 है x में क्या ची से multiply करोगे कि x का पावर 4 होगा x cube से तो portion का एक पार्ट में मिल गया है x cube multiply कीजिए x cube into x is equal to x का पावर 4 x cube into minus 1 is minus x cube इसका साइन चेंज कर देता है इसका साइन प्लस है यह माइनस हो गया इसका माइनस है तो यह प्लस हो गया यह cancel out हो गया यहां देखेंगे x square plus x square is 2x square ठीक है बाती जो remaining बचे हैं उनको नीचे लिख देजी ठीक है अब देखों यहां पर x है और यहां पर 2x square x में क्याची से मल्टिक्लाइट करेंगे कि 2x square होगा प्लस 2x है तो 2x into x is 2x square and 2x into minus 1 is minus 2x sorry यह गलत पो रहा है यह x cube होगा न ठीक है तो x की होगा तो 2x square से multiply करेंगे तो यह होगा हमारा 2x cube minus 2x square साइन चेंज कीजिए minus और यह plus होगा यह cancel होगा और यह भी cancel होगा बच क्या गया x plus 1 ठीक है यह वाला part बच गया x plus 1 x में क्याची से multiply करोगी 3x होगा 1 से multiply करेंगा plus 1 से x into 1 is plus x 1 into minus 1 is minus 1 साइन चेंज करो minus यह होगा प्लस यह कट गया बचा क्या 1 plus 1 is 2 remainder आपका चुगा है ठीक है तो division algorithm से बनाओ या remainder theorem यूज करके बनाओ दोनों case में आपका answer 2 ही आएगा बट यह है कि आपको question ऐसे बनाना है इस वे में आपसे आपको तभी बनाना है जब आपको बोला जाएगा कि divide the following ठीक है divide this expression by this ठीक है तो आपको इसको ऐसे बनाना है और अगर division आएगा तो हो सकता है कि आपको division algorithm तो verify करदा भी पूशा जाए तो आप division आप बेरिफाई कर दीजेगा dividend is equal to आप पहले क्या कीजेगा divisor इन्टु कोश्येंट प्लस रिमेंडर की निकाल दीजेगा तो डीमेंडर ठीक है मतलब मैं यहां पर लिख देता हूं थोड़ा सा x-1 इंटू x q प्लस 2 x square प्लस उन 2 x square प्लस वन एंड रिमेंडर इस प्लस टू जब आप इसको आपका डिविजन का डिविडिन है तो यह पूरा नहीं यह आप प्रोडुक्त आपको निकाल करके निकालना है यह हो गया आपका रिमेंडर ठीक है बाकी यह कुश्यन अब हम नेक्स्ट एक्ससाइस जो करेंगे उसने करें ठीक है